So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan trader. So guys, आज हम बात करेंगे तीन ऐसे स्टॉक्स के बारे में जो कल के दिन बड़ा धमाका कर सकता है। तो गाइस आज बात होंगी Tata Motors, IEX और abcapital के बारे में। तीनों की तीनों ही स्टॉक्स आपको कल तगड़ा पैसा कमा कर दे सकते हैं। तो गाइस कल बिल्कुल ट्रिपल धमाका हो सकता है। कल कमाने के लिए आपको तैयार रहना है। और क्या चीज़ें हैं, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है, काफ़ी कुछ बातें होंगी आज तीनों ही स्टॉक्स को लेकर। तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं हमारे फर्स्ट स्टॉक Tata Motors के ऊपर। So guys Tata Motors limited, Tata Motors limited में अगर देखा जाए तो स्टॉक में आज हमें गिरावट देखने को मिली है। कह सकते हैं कि प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है। चार सौ सोलह रुपये तीस पैसे के लेवल पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। क्लोजिंग देने के बाद seven point eighty five percent rupees तक की गिरावट है one point eighty five percent के हिसाब से। और गाइस वही अब बात करते हैं क्या है इंपॉर्टेंट इसमें कल के लिए। कल के लिए इंपॉर्टेंट है इसके लेवल्स, तो चलते हैं लेवल्स के ऊपर। तो गाइस बात करें अगर इसके लेवल्स की तो काफ़ी शानदार लेवल्स यहाँ पर बन रहे हैं Tata Motors में। और वही अगर बात करें तो यहाँ पर दो बार सेम पैटर्न्स बनते हुए नजर आ रहा है। यहाँ पर हम इसे फॉलन फ्लैग कर सकते हैं और फॉलन फ्लैग पैटर्न के बाद मैंने परसों ही वीडियो बनाया था यहाँ पर स्टॉक को लेकर कि यहाँ पर जिस तरीके से ये पैटर्न बन रहा है जो उसी तरीके से एक बड़ा उछाल आएगा। वही हुआ, बिल्कुल स्टॉक ने यहाँ पर तगड़े रिटर्न भी दिए थे और बिल्कुल यहाँ पर फिर से एक क्रिएट किया इसने एक पैटर्न जिसे हम फॉलन फ्लैग ही कहते हैं। और यहाँ पर फर्स्ट फॉलिंग वेज पैटर्न भी हम इसे कहते हैं और यहाँ पर सेकंड, बिल्कुल दो बार फॉलिंग वेज पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। ऐसा भी अगर हम कहें तो गलत नहीं होगा। तो गाइस यहाँ पर जिस तरीके से स्टॉक साइडवेज नीचे आया, ब्रेकआउट मिला और जिस तरीके से ऊपर की ओर का मोमेंटम आया है, सेम वैसा ही पैटर्न यहाँ पर बना आज के दिन और ब्रेकआउट में मिल चुका है। यहाँ पर गाइस कल के दिन अगर देखा जाए तो यहाँ पर दस रुपये तक की तेज़ी हमें देखने को मिल सकती है। चार सौ अट्ठाईस रुपये तक स्टॉक हमें कल के दिन जाता हुआ दिख सकता है। जो आज इसका हाई था वहीं पे स्टॉक का कल बिल्कुल कल भी उसी लेवल तक ये जाने वाला है और अगर उस लेवल को भी ये ब्रेक कर देता है तो काफ़ी बड़े मोमेंटम स्टॉक में आने वाले हैं। बिल्कुल गाइस कल आपको रेडी रहना है स्टॉक में। तो वही गाइस अगर बात करें स्टॉक में तो बड़े टाइम फ्रेम पर भी देखा जाए तो बिल्कुल आपको पॉजिटिव रहना है क्योंकि बड़े सपोर्ट्स के साथ सपोर्ट लेवल लेकर स्टॉक ऊपर जा रहा है। आप देख सकते हो यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर एक जंप लगाया था, फिर सपोर्ट लेके एक बड़ा जंप लगाया, फिर ये सपोर्ट ले रहा है। और ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट हम इसलिए भी कहते हैं क्योंकि आप देख सकते हो दो बार ऑलरेडी यहाँ से इस लेवल से स्टॉक नीचे आया है और यही को ब्रेकआउट करके ऊपर की ओर जा रहा था और वहीं पे सपोर्ट लेके फिर से ऊपर की ओर जा रहा है। छः सौ आठ रुपये का टारगेट है एज ए लॉन्ग टर्म के हिसाब से, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर दो बार स्टॉक यहाँ से नीचे की ओर आया है तो वहीं पे ऊपर की ओर जाने की कोशिश करेगा। तो बिल्कुल Tata Motors यहाँ पर तगड़े रिटर्न आपको कल के दिन दे सकता है। तो गाइस Tata Motors की बात हो गई, अब बढ़ते हैं आगे।
अब बात करेंगे हमारे second stock Aditya Birla capital limited के बारे में। आदित्य बिरला कैपिटल लिमिटेड की अगर बात की जाए तो स्टॉक में आप देख सकते हो सौ रुपये पचहत्तर पैसे के लेवल पे स्टॉक आज क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। एक रुपये पैंतीस पैसे के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिरा है। One point thirty two percent के हिसाब से गिरावट हमें आज देखने को मिली है। वही गाइस एक बात अगर मैं कहूँ तो abcapital काफ़ी शानदार हो सकता है। मोतीलाल ओसवाल ने भी यहाँ पर काफ़ी बड़ा टारगेट दिया हुआ है और इसके बारे में मैंने कल ही बताया था कि बड़ा टारगेट मिला है मोतीलाल ओसवाल में, तो बिल्कुल आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। टारगेट मिला था 140 का, तो किस हिसाब से मिला था मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया भी था। अब बात करते हैं कि abcapital में क्या लेवल्स हो सकते हैं। abcapital की अगर बात की जाए गाइस तो बिल्कुल अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में चल रहे हैं। यहाँ पर अगर मैं एक ट्रेड लाइन ऐसे भी बना दूँ तो गलत नहीं होगा। और वही अगर बात करें तो स्टॉक में इन लेवल्स पे काफ़ी सारे रेजिस्टेंस मिल रहे हैं। और गाइस बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए एक बड़ा मोमेंटम आया था इस लेवल पे, काफ़ी बड़ा तगड़ा हाई भी स्टॉक ने लगा था। तो इसके बाद कई बार स्टॉक ने ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस लिए हैं और उन रेजिस्टेंस के बदौलत स्टॉक नीचे की ओर आ भी रहा है। और वही अगर देखा जाए तो इस लेवल पे अगर ये कल ब्रेक कर देता है 101 के लेवल को, एक सौ एक रुपये को लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो कल बड़ा मोमेंटम आ सकता है। एक सौ तीन रुपये इस लेवल को ब्रेक करने के बाद और एक मोमेंटम जरूरी है जो ये होगा इस लेवल को ब्रेक करने के बाद। यहाँ पर अगर ब्रेक कर देता है तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम स्टॉक में आने वाला है गाइस, जो बिल्कुल आपको तगड़ा पैसा कमा कर दे सकता है। तो abcapital में तो बिल्कुल आप पॉजिटिव रह सकते हो। अब चलते हैं गाइस, abcapital में अगर देखा जाए तो स्टॉक में आज एक्चुअल में हुआ क्या है, यहाँ पर ज़्यादा बढ़त आज देखने को मिली ही नहीं है और ना ही गिरावट। एक सौ दो रुपये सत्तर पैसे के प्राइस पे स्टॉक ओपन हुआ था, हाई लगाया था एक सौ दो रुपये नब्बे पैसे का और लो लगाया था निन्यानवे रुपये पचहत्तर पैसे का। और बढ़ते आगे कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े बिल्कुल पॉजिटिव है। 86% लोग बाई के लिए कह रहे हैं, 14% लोग कह रहे हैं सेल के लिए। बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव है लोग भी। और बात करेगा इस अगर हमारे थर्ड स्टॉक IEX की, तो IEX में अगर देखा जाए इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड, बात करें स्टॉक के बारे में तो 195.15 रुपीज़ के आसपास स्टॉक ने आज क्लोजिंग दे दी। 0.15 पैसे तक स्टॉक ने आज गिरावट देखने को मिली। 0.077% के हिसाब से स्टॉक गिरा है। और वही अगर बात करें आज पूरा क्या हुआ, 196 पे स्टॉक ओपन हुआ था 196.80 रुपीज़ पे, हाई लगा था 198 का, मतलब पॉजिटिव गया था, फिर लो भी लगाया था तगड़ा, फिर बाकी ये रिवर्स हो गया और अपने, अ, जो इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं एक रेंज में आके फंस गया है। 17.47 थाउजेंड करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, 56.57 का यहाँ पर पी रेशियो है। बात करते हैं अगर इसके लेवल्स की तो क्या सिमेट्रिकल पैटर्न यहाँ पर क्रिएट कर रहा है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज IEX, और यहाँ पर अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में देखने को मिल रहे हैं और ऑलरेडी सपोर्ट ले चुका है, बट यहाँ पर अब बारी है तो ब्रेकआउट की। ब्रेकआउट अगर मिलता है काफ़ी बड़ा मोमेंटम आएगा 98 से दो सौ रुपये तक की रैली हमें कल के दिन देखने को मिल सकती है इस शेयर में। तो और बिल्कुल गाइस यहाँ पर IEX भी तगड़े रिटर्न दे सकता है और बिल्कुल यहाँ पर आपको अवेयर रहना है, बेफिक्र रहना है। तीन सौ अठारह रुपये सड़सठ का इसका फिफ्टी टू वीक्स का हाई है और लो है इसका एक सौ चौदह रुपये पैंतीस पैसे का। सो गाइस यहाँ पर तीनों ही स्टॉक कल दमदार रिटर्न दे सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.